हेलो दोस्तों, हिंदुजा ग्लोबल आज 20 परसेंट डाउन है, क्या रीजन है उसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन इस वीडियो को एक लर्निंग की तरह लीजिए, जहां मैं डिविडेंड इन्वेस्टिंग डिविडेंड इन्वेस्टिंग के प्रोसेस को भी लूंगा और हिंदुजा ग्लोबल के साथ उसको मैं जोड़ने का प्रयास करूंगा। देखिए, अभी हिंदुजा ग्लोबल की जब आप बात कर रहे हैं बीस परसेंट गिरा है, तो इन्वेस्टर्स की एक बड़ी एक्सपेक्टेशन थी, हाई एक्सपेक्टेशन थी कि बड़ा डिविडेंड मिलेगा, क्योंकि उनका जो हेल्थ केयर बिजनेस था उन्होंने बेचा था, बेरिंग पी जो है उनकी एक कंपनी को बेचा था, तो उनके पास लगभग आठ हजार करोड़ के आसपास का डिविडेंड आया था। तो ये एक इवेंट हुई थी कुछ महीनों पहले, तो एक बड़ा डिविडेंड शेयर होल्डर्स एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो एक्चुअली में अगर आप देखेंगे तो एक सौ पचास रुपए का डिविडेंड आया है और कंपनी ने बोनस भी अनाउंस किया है, वन इस टू वन के रेशियो में बोनस भी अनाउंस यहां पर किया हुआ है। तो जो पेमेंट है वो 27 जनवरी को हो जाएगा। तो शायद मार्केट इस डिविडेंड, उनको एक्सपेक्टेशन ज्यादा थी तो मार्केट को शायद ये अच्छा नहीं लगा। और आप देख सकते हैं 20 परसेंट का टोटल लोअर सर्किट लग गया है। कल अगर आपने स्टॉक का प्राइस देखा होता तो तीन हजार, तीन हजार पांच सौ उस लेवल पर था, लेकिन अभी पूरा गिर गया है 2800। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज जो मैं क्या फोकस करना चाहूंगा, कंपनी के बारे में नहीं मैं फोकस करूंगा, मैं यहां पर डिविडेंड इन्वेस्टिंग के बारे में मैं बात करूंगा कि क्या हम किसी भी स्टॉक को जस्ट वो डिविडेंड दे रही है, क्या वो अप्रोच सही है या नहीं है। तो देखिए, हिंदुजा ग्लोबल एक, पहले मैं प्रोज की बात कर लूं, ये एक स्पेशल सिचुएशन था कि 8000 करोड़ का डिविडेंड आने वाला है, तो बहुत इन्वेस्टर ने शायद इसीलिए भी यहां पर इन्वेस्ट किया होगा कि कंपनी के पास बड़ा कैश बैलेंस है तो डिविडेंड भी बड़ा आ सकता है। कुछ कुछ जगह में मैंने एनालिसिस भी देखी है कि कंपनी के पास पर शेयर तीन हजार रुपए तक के पैसे थे, तो एक सौ पचास रुपए तो बहुत कम है, शायद दो हजार, अढ़ाई हजार का भी डिविडेंड आ सकता था। तो ये एक स्पेशल सिचुएशन का केस था, तो चीजें दोनों बाजू जा सकती थी। कल अगर बड़ा डिविडेंड आता तो शायद आप दस परसेंट बीस परसेंट के अपर सर्किट में भी ये होता। तो यहां पर एक तरीके से high risk hard high reward जैसा था, बट रिस्क तो इन्वेस्टर ने लिया, रिवॉर्ड उतना नहीं मिला। तो ये इक्विटी मार्केट में होता है, ये रिस्क के लिए हमको आपको सबको रेडी रहना चाहिए। ये थोड़ी सी अनसर्टेनिटी थी। अब मैनेजमेंट ने कहा कि ठीक है हम उतना डिविडेंड नहीं देंगे, अब ये मैनेजमेंट का प्रेरोगेटिव है, इस पर कुछ कोई कह नहीं सकते। लेकिन एक प्रोसेस भी है डिविडेंड इन्वेस्टिंग का, जहां पर देखिए बहुत सारी कंपनीज अपना डिविडेंड जो है वो देती रहती है, लेकिन कुछ कंपनी ऐसी है जो कंसिस्टेंट डिविडेंड देती है और वहां पर हमको फोकस करना चाहिए। स्पेशल सिचुएशन आ सकती है और वहां पर डिसअपॉइंटमेंट हो सकता है, जैसे हिंदुजा में हुआ। अभी कुछ साल पहले मैजेस्को में हुआ था, जहाँ नाइन, मुझे याद आता है नाइन सेवेंटी, सेवेंटी फोर का डिविडेंड आ गया था, स्टॉक प्राइस जितना था उतना का तो डिविडेंड आ गया था। तो वहां पर कंपनी, वहां पर इन्वेस्टर ने अच्छा पैसा बनाया होगा। तो ये एक चीज होती है। तो इसीलिए एक्सपेक्टेशन कभी मीट होती है, कभी मीट नहीं होती है। तो यहां पर क्या लो रिस्क में क्या किया जा सकता है, लो रिस्क मीडियम रिटर्न के तो कुछ स्टॉक होते हैं जो कॉन्सिस्टेंट डिविडेंड पेयर होते हैं, साल में एक बार देते हैं, दो बार देते हैं, तीन बार देते हैं, जो भी है डिविडेंड, तो वो डिविडेंड देते ही रहते हैं, उनका डिविडेंड बढ़ता रहता है जैसे जैसे उनका ईपीएस बढ़ेगा या प्रॉफिट्स बढ़ेगा। उनकी एक डिविडेंड पॉलिसी रहती है। जैसे अब चलिए पीएसयूज की मैं बात कर लूं, पीएसयूज की डिविडेंड पॉलिसी रहती है। उसी तरह हर कंपनी, आईटी कंपनी की भी डिविडेंड पॉलिसी होती है कि हम लेट से सौ रुपए कमाएंगे तो पचास रुपए डिविडेंड दे देंगे, साठ रुपए डिविडेंड दे देंगे। जैसे मैं आईटीसी की बात करूं, उनकी डिविडेंड पॉलिसी है एटी, एटी फाइव, जितना भी कमाएंगे एटी फाइव, एटी परसेंट वो डिविडेंड में वो शेयर होल्डर्स को दे देंगे। तो प्रॉफिट बढ़ेगा तो वहां पर आप एक्सपेक्टेशन भी रख सकते हैं, डिविडेंड भी उनका बढ़ता रहे। डिविडेंड पॉलिसी भी, अब आप इन्वेस्ट कर ही रहे हैं तो डिविडेंड पॉलिसी को भी देख लीजिए, तो वो इंपॉर्टेंट है। और बहुत ही सिंपल में अगर आपको लो रिस्क में अगर आपको देखना है, हाई थोड़ा डिविडेंड चाहिए, तो एक डिविडेंड अपॉर्चुनिटी इंडेक्स भी है, उसके बारे में मैंने पहले भी बात की हुई है। तो इसीलिए ये जो डिविडेंड जो है, अगर आप किसी स्पेशल अपॉर्चुनिटी के लिए डिविडेंड कर रहे हैं तो ये एक हाई रिस्क हाई रिटर्न वाली चीज होती है। यहाँ पर मैं किसी को ब्लेम नहीं करूंगा, हिंदू, हिंदुजा ग्लोबल को या किसी को भी यहाँ पर ब्लेम नहीं करूंगा। एज एन इन्वेस्टर हमारे लिए जरूरी है एसेट एलोकेशन करना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और डिविडेंड, क्योंकि अभी आप देखेंगे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ रहे हैं बहुत सारे डिविडेंड, जनवरी फरवरी मार्च में डिविडेंड की बाढ़ आने वाली है, मैं आपको बता रहा हूं, पहले से ही बता रहा हूं। लेकिन क्या हर कंपनी को जस्ट डिविडेंड दे रहे हैं इसीलिए लेना, वो भी सही स्ट्रेटेजी नहीं है। तो इसीलिए जरूर देखिए उनका प्रॉफिट्स बढ़ रहा है, ईपीएस बढ़ रहा है और उनका कॉन्सिस्टेंट ट्रैक रिकॉर्ड है कि नहीं। अचानक से कोई कंपनी समझ लीजिए चार रुपए पांच रुपए डिविडेंड देती है और अचानक से कोई पचास रुपए डिविडेंड दे रही है, सौ रुपए डिविडेंड दे रही है, तो मुझे लगता है हमको आपको अपने से ज्यादा प्रश्न पूछने चाहिए कि क्यों दे रही है। तो थोड़ा सा डीप में आप जरूर एनालिसिस कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये लर्निंग वीडियो में आपको वैल्यू मिली होगी, आपको अ, समझ में आया होगा जो डिविडेंड का जो थॉट प्रोसेस है, मेरा जो थॉट प्रोसेस है मैंने आपके साथ शेयर किया है। अपने भी जो थॉट प्रोसेस है जरूर शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन में। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।